आज की वीडियो के अंदर हम लोग सीखेंगे कैसे आप अपने बनाए हुए website को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो, ताकि उसे पूरी दुनिया से कोई भी अपने मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर, दुनिया के किसी भी कोने से, किसी भी डिवाइस से आपकी website को बहुत ही ईजिली रन करके देख सके। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, डेमो के लिए मेरे पास एक website है, इसमें बहुत सारे एनिमेशंस हैं एंड इसमें काफ़ी सारे पेजेस भी यहाँ पे क्रिएट किए हुए हैं। website के डेमो से हमारा देखने का कोई मोटिव नहीं है, क्योंकि हमें ये बस इतना सीखना है कि इसको ऑनलाइन कैसे लेकर के आया जाए। तो आपने भी इसी तरीके से कुछ ना कुछ एक website क्रिएट किया होगा। हम डायरेक्टली ये देखते हैं कि कैसे इसे ऑनलाइन लेकर के आया जाए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस website को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए जिस टूल का हम यूज़ करेंगे वो है विनरार। ये इसकी स्पेलिंग है, यहाँ पे क्लिक करें, इनके ऑफिशियल लिंक पे इसको डाउनलोड करें, नेक्स्ट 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 करके इसको इंस्टॉल करें। फ्री ऑफ कॉस्ट है और बहुत ही ईजी है इसे करना। किसी भी तरीके की website को बनाने के लिए और उसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें कम से कम यहाँ पे दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक होता है डोमेन नेम, दूसरा होता है होस्टिंग। डोमेन नेम होता है नाम, पहचान, आइडेंटिटी, जैसे Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com, हमारे केस में यहाँ पे DomainRacer डॉट कॉम। ऐसे ही आपने भी अपनी website के लिए कुछ ना कुछ नाम सोचा होगा, ये कहलाता है डोमेन नेम। होस्टिंग होता है स्टोरेज प्लेस, जहाँ से आप अपनी website की सारी फाइलों को स्टोर करके रखोगे। तो अगर आप DomainRacer डॉट कॉम पे आओगे तो यहाँ नीचे स्क्रॉल करके आप अपने लिए एक डोमेन नेम सेलेक्ट कर सकते हो, और अगर आप यहाँ पे web hosting वाले पेज पे जाओगे तो यहाँ से आप अपने लिए डोमेन एंड होस्टिंग दोनों सेलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। DomainRacer आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty times server आपका फास्ट रहने वाला है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है fifty nine rupees per month से, जिसके अंदर आप एक website को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक website को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एस ई ओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आपको तीन website होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान I T industry वालों के लिए, फ्रीलांसर्स के लिए, वेब डिजाइनर डेवलपर्स के लिए बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे आप होस्ट कर सकते हो और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको premium S E O tool free मिलता है, जिसकी market cost forty nine dollar per month है, approximately thirty seven thirty eight hundred rupees per month, जिसके लिए आपको पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं है। DomainRacer आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं। इसकी हेल्प से आप अपनी website की एस ई ओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से DomainRacer डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को चेक कर सकते हो। मैं करंटली यहाँ पे सिल्वर प्लान की तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं तीन website को होस्ट कर सकता हूँ।
ड्यूरेशन को सेलेक्ट किया मैंने और व्यू मोर के ऊपर क्लिक करें। यहाँ से आपको अपने लिए डोमेन नेम सेलेक्ट करना है, डॉट कॉम डॉट इन जिसकी रिक्वायरमेंट हो वो सेलेक्ट करें एंड सिंपली आपको चेक के ऊपर क्लिक कर देना है। एक बार ये अवेलेबल हो जाता है तो नीचे स्क्रॉल करके सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। डिटेल्स को रीड आउट करके अगेन कंटिन्यू करें, कंटिन्यू करें, अपने होस्टिंग को चेक करें, डोमेन नेम को चेक करें, सिंपली आपको चेकआउट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये आपका चेकआउट पेज है। जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, अपना अकाउंट क्रिएट करते हो, उसी तरीके से आपको अपने बेसिक डिटेल्स यहाँ प्रोवाइड करने हैं, एक ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करना है, एक पासवर्ड जनरेट करना है और अपने ऑर्डर को यहाँ से कंप्लीट कर लेना है। एक बार आप इस प्रोसेस को पूरा कर लेते हो तो सिंपली आपको जाना है मेन पेज पे। यहाँ से आपको जाना है लॉगिन बटन के ऊपर और ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने यूज़ किया था वो फिल करके सिंपली लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करें। जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे आपको यहाँ पे दिखाई देगा। सिंपली सर्विसेज के ऊपर क्लिक करें और जिस भी डोमेन के ऊपर आपको अपनी वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना है उसके एक्टिव बटन के ऊपर क्लिक करें। राइट हैंड साइड पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा log in to C panel, simply उसके ऊपर क्लिक करें तो ये आपका सी पैनल यानी कि कंट्रोल पैनल है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। DomainRacer के web hosting servers में आपको हंड्रेड प्लस ऑप्शंस मिलते हैं चीज़ों पे डील करने के लिए, जैसे कि ईमेल्स को हैंडल करने के लिए बहुत सारे टूल्स हैं, जेट बैकअप के बहुत सारे टूल्स हैं, फाइल्स के लिए बहुत सारे टूल्स हैं, एस ई ओ के लिए बहुत सारे टूल्स हैं। तो हर एक चीज़ के लिए अलग अलग कैटेगरीज बने हुए हैं और उसके अंदर बहुत सारे टूल्स आपको मिले हैं। हो सकता है ये मिनिमाइज्ड हो तो इसको मैक्सिमाइज करें। फाइल्स के सेक्शन में आपको जाना है यहाँ पे फाइल मैनेजर पे। मैं पिछले टैब्स को यहाँ से कट कर रहा हूँ। फाइल मैनेजर ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको एक फोल्डर मिलेगा public underscore H T M L. ये यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, दोनों में से किसी के ऊपर भी क्लिक करें। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, अपने फाइल्स को यहाँ पे अपलोड करना है। आप चाहें तो इस वाले को यहाँ से डिलीट कर सकते हो। इस जगह पे ऊपर आपको एक बटन मिलता है अपलोड, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें एंड अपने फोल्डर में आ जाओ। जो आपका प्रोजेक्ट का फोल्डर है, जितने भी उसकी चीज़ें हैं सभी आपको सेलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है, ऐड टू आर्काइव। ये ऐड टू आर्काइव का ऑप्शन तभी मिलेगा जब आपने विनरार सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किया होगा। जिप पे क्लिक करके सिंपली आपको ओके पे क्लिक करना है, तो ये आपका बैकअप फाइल है। अब आप क्या करोगे, सेलेक्ट पे जाकर के उस फाइल को सेलेक्ट करोगे या फिर यहाँ से ड्रैग यहाँ आकर के ड्रॉप, तो भी आपका वो फाइल अपलोड हो जाएगा। इस प्रोसेस के पूरा होने का वेट करें। एक बार ये आपको ग्रीन कलर का शो कर दे तो आप चाहें तो इसे कट कर सकते हो और इस जगह पे सिंपली आपको रीलोड करके चेक करना है। इसके ऊपर राइट क्लिक करें एंड यहाँ पे आकर के इसको एक्सट्रैक्ट करें, एक्सट्रैक्ट करें एंड यहाँ से क्लोज करें, तो आपकी बैकअप फाइल यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। इसके बाद आपको इस जिप फाइल को यहाँ से सिंपली डिलीट कर देना है, तो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ। और एक चीज़ और कर सकते हैं हम यहाँ पे कि इस वाले फोल्डर को ओपन कर लेंगे, सेलेक्ट ऑल करेंगे एंड इसको एक स्टेप हम लोग पीछे मूव करेंगे। तो मैं यहाँ पे आता हूँ एंड मैंने यहाँ से एच टी एम एल को हटा दिया। Public underscore H T M L के अंदर मैंने कहा इसको मूव करना है। मूव फाइल पे टिक किया तो ये हमारा एम्प्टी हो गया और फाइल हमारी बाहर आ गई। अब हम इस एच टी एम एल वाले को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अब आप क्या करोगे, सिंपली अपने डोमेन नेम को आपको ओपन करना है। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो ये वेबसाइट हमारा ऑनलाइन आ चुका है। अब इसे पूरी दुनिया से मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर किसी भी डिवाइस के ऊपर कोई भी पर्सन यहाँ पे चेक कर सकता है। बहुत ही ईजी होता है एक वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना। हो सकता है जब तक आप इस वीडियो को देखो शायद आपको ये वेबसाइट ऑनलाइन ना दिखे, क्योंकि मैं जनरली फाइल्स को डिलीट कर देता हूँ क्योंकि मुझे और भी रिकॉर्डिंग्स यहाँ पे करनी होती है। लेकिन आप इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके बहुत ही ईजिली अपनी वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.